हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे और अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Ghar Se Pathshala में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं LIC ADO officer की जो सैलरी रहती है वो कितनी रहती है, क्योंकि इसकी जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो गई है सभी जोन्स के लिए। तो सभी जोन्स की जो नोटिफिकेशन है वो आ गई और एग्जाम इसका जो फॉर्म फिलिंग का लिंक है वो भी एक्टिवेट हो गया है, आप इसको भर सकते हैं। तो इसमें क्या सैलरी रहता है सभी को ये जानना रहेगा, क्योंकि अगर कोई अप्लाई कर रहा है किसी जॉब के लिए तो उसकी डिटेल आपको पता होनी चाहिए। तो क्या सैलरी पैकेज रहता है एक एज ए डेवलपमेंट ऑफिसर आपका एल आई सी में, तो इसकी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसमें जो बेसिक पे रहता है एक एज ए ADO आपका जो बेसिक पे रहेगा वो आपका रहता है thirty five thousand six hundred fifty rupees और आपको एक कैडर स्पेशल अलाउंस यहाँ पे मिलता है थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ का। इसमें जो डी ए डियरनेस अलाउंस आपको मिलता है वो है eleven thousand four hundred six rupees और जो H R A house rent allowance आपको मिलता है two thousand four hundred ninety five rupees, जो कि आपका वेरी करता है अकॉर्डिंग टू सिटीज़, कौन सी सिटी में आप रहते हैं, एक्स वाई जेड सिटीज़ की कैटेगरीज बनी हुई हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको एच आर अलाउ किया जाता है। इसमें F C A, F C A class two में भी आपको वन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ आपको मिलता है। एस आर अकाउंट डेबिट में आ, ये तो कुछ पॉइंट फोर्टीन आपको मिलता है। और इसमें जो टोटल ग्रॉस अर्निंग आपकी अगर हम देखते हैं इन सबको मिलाकर, तो आपका टोटल ग्रॉस अर्निंग जो बनता है एज ए ADO officer, तो आपका fifty four thousand one hundred fifty two rupees आपको एज ए ADO आपको सैलरी में ग्रॉस अर्निंग आपका होता है। तो आपको डिडक्शंस देखते हैं, क्योंकि डिडक्शंस माइनस करने के बाद जो मिलता है आपको वो आपके बैंक अकाउंट में आपका क्रेडिट होता है। हम डिडक्शंस की बात करें तो इसमें जो न्यू जीआई स्कीम है इसके अंडर आपके नाइन्टी सेवन रुपीज़ डिडक्ट होते हैं और इसमें जीआईएस प्रीमियम जो रहता है वो आपका डिडक्ट होता है टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो आपका टोटल डिडक्शंस हम देखें तो इसको मिलाकर आपका टोटल डिडक्शंस बनता है two thousand six hundred ninety seven rupees. तो आपका जो ग्रोस अर्निंग है अगर हम उसमें टोटल डिडक्शंस आपको माइनस कर देते हैं तो आपका नेट पेबल निकल के आता है जो कि आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होता है। तो अब आपका जो ग्रोस अर्निंग है वो है fifty four thousand one hundred fifty two rupees और आपका टोटल डिडक्शंस हैं two thousand six hundred ninety seven rupees. अगर हम इसमें से ग्रोस अर्निंग्स में डिडक्शंस माइनस करते हैं तो आपका नेट पेबल निकल के आता है fifty one thousand four hundred fifty five rupees, जो कि आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होता है और जिसको हम इन हैंड सैलरी बोलते हैं। तो इन हैंड सैलरी आपका fifty one thousand four hundred fifty five rupees आपको मिलता है एज ए ADO officer आपको एल आई सी में। तो सैलरी अच्छी है, लेकिन ये जो जॉब है वो टारगेट बेस रहती है। आपको आ, कुछ एजेंट्स एजेंट्स आपके अंडर हायर करने पड़ते हैं और आ, इनकी जो पॉलिसीज़ हैं वो बेचनी पड़ती हैं। ये सेल्स ऑफिसर टाइप की जॉब रहती है। तो आपके अगर अच्छे लिंक हैं तो आप इस जॉब को ज़रूर अप्लाई कीजिए और जो वैकेंसीज़ हैं वो भी अच्छी खासी इसमें निकाली गई हैं। तो इसके जो अलाउंसेज हैं वो भी अच्छे रहते हैं, जैसे न्यूज़पेपर अलाउंसेज यहाँ इसमें मिलता है, मेडिकल अलाउंसेज यहाँ पे मिलता है, एलटीसी मिलता है। तो जो भी डिटेल अलाउंसेज हैं आपको अलग से वीडियो बना के इसमें अच्छे से समझा दूंगा। और इसकी जो इंसेंटिव्स हैं आपको बहुत अच्छे मिलते हैं, बहुत अच्छी अमाउंट इसमें इंसेंटिव्स के तौर पर आपको मिलती है अगर आप टारगेट्स को पूरा करते हो। तो डिटेल वीडियो में आपको लेके आऊँगा। तो अगर ये वीडियो अच्छा, आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और thanks for watching the video.